हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorial में। दोस्तों, आज मैं आप सभी के बीच एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा, रीट के विज्ञापन का मुद्दा है, इसको लेकर उपस्थित हुआ हूँ। काफ़ी लोगों के फ़ोन आ रहे हैं कि क्या हम लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, ये फॉर्म हम लोग भर सकते हैं या नहीं। बहुत लोग कह रहे हैं कि सर हम Ctet पास हैं, टेट पास हैं, तो क्या हम इसमें भर सकते हैं? बिल्कुल। तो इसी मुद्दे पर आज हम चर्चा करना चाहेंगे कि कौन से लोग इस फार्म को भर सकते हैं जो REET Rajasthan primary and upper primary teacher requirement 2022 करके सरकारी रिजल्ट पे आप लोग देख रहे हैं, जो निकला है विज्ञापन, उसमें कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, ये बिंदु है आज चर्चा का। काफ़ी लोग इस पर भ्रमित हो रहे हैं और काफ़ी चैनल के माध्यम से लोग और अन्य माध्यमों से लोग इसमें भ्रमित कर रहे हैं, तो इसमें सतर्कता जरूरी है। तो मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि जो ये विज्ञप्ति दिखाई दे रही है आपको, सरकारी रिजल्ट पे आपको देखने को मिलेगी, elementary education department Rajasthan Bikaner के द्वारा, Rajasthan primary and upper primary teacher requirement 2022, इसमें कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं मैं आपको ये स्पष्ट रूप से बताना चाहूँगा। इसमें वही लोग केवल अप्लाई कर सकते हैं जो लोग रीट 2021 में राजस्थान जाकर रीट का एग्ज़ाम दिए थे। उसमें 26 लाख लोग इन्वॉल्व हुए थे एग्ज़ाम में और एग्ज़ाम भी हुआ था, उसका रिजल्ट भी जारी हो चुका है। वही लोग इस फार्म को भरेंगे क्योंकि ये विज्ञापन है वहाँ का, जो कि बत्तीस हज़ार, देखिए आपको स्पष्ट यहाँ दिखाई दे रहा है, बत्तीस हज़ार शिक्षकों की वहाँ पे भर्ती होने वाली है। तो इसमें वही लोग केवल अप्लाई करेंगे जो लोग रीट का एग्ज़ाम दिए थे 2021 में। छब्बीस हज़ार लोग ने, छब्बीस लाख, सॉरी, छब्बीस लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, उसमें जितने लोग पास हैं वही लोग अप्लाई करेंगे, सब लोग नहीं कर पाएंगे इसमें अप्लाई। आप लोग बिना वजह किसी के भ्रम में मत आइएगा। आपने यहाँ सरकारी रिजल्ट पे भी देख रहे हैं एग्ज़ाम डेट लिख रहा है, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पे कोई एग्ज़ाम अब नहीं होने वाला है, एग्ज़ाम हो चुका है। देखिए लास्ट डेट जो है इसका नौ दो दो हज़ार बाईस दे रहा है। तो आप लोग इसमें केवल वही लोग अप्लाई कर पाएंगे जो लोग रीट का एग्ज़ाम दिए थे, पास हैं, अच्छे नंबर हैं, वो लोग इसमें अप्लाई करेंगे। उनकी मेरिट बनेगी, मेरिट बनने के बाद उनका काउंसलिंग होगा, काउंसलिंग होने के बाद उनको जो है विभिन्न ज़िलों में उनका नियुक्ति की जाएगी। वही लोग इसमें केवल अप्लाई करेंगे। रीट 2021 जो पास किए हैं, ये कोई एग्ज़ाम इसमें नहीं होने वाला है। जो ये फॉर्म भराया जा रहा है बत्तीस हज़ार वैकेंसी, इसमें कोई एग्ज़ाम अब नहीं होने वाला है। इसमें केवल जो है काउंसलिंग होगी, मेरिट लिस्ट बनेगी और उसमें ज्वाइनिंग होगा। तो इसमें बिल्कुल भी आप लोग किसी के कन्फ्यूजन में मत आइए, कोई भी भ्रमित करे, भ्रम में मत पड़िए। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ स्पष्ट रूप से जो विज्ञापन जारी हुआ उसमें देखिए अध्यापक लेवल प्रथम में सामान्य लोगों के लिए कितना है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ सीटें हैं, सब बाकायदा दिया गया है। इसमें शुल्क भी देखिए सौ रुपये है और सब कुछ बाकायदा आपको इसमें देखिए दिया हुआ है। इसका एग्जाम हो चुका है पहले और रिजल्ट भी आ चुका है। सर्टिफिकेट कुछ ही मतलब मान के चलिए आप 10 तारीख 10 जनवरी के पहले इसका सर्टिफिकेट भी जारी हो जाएगा। जो रीट 2021 हुआ था 10 तारीख के पहले सर्टिफिकेट जारी हो जाएगा और 10 जनवरी से या 10 जनवरी से फरवरी 9 तक इसका जो है आवेदन लिया जाएगा। केवल रीट 2021 वाले इसको भरेंगे। अब आप लोग के लिए मैं एक और सूचना देना चाहता हूं कि जो लोग रीट के लिए इच्छुक हैं तो इसमें तो आप बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो ये बत्तीस हज़ार वाली दिख रही है वैकेंसी, इसमें तो आप बिल्कुल अप्लाई नहीं कर सकते हैं, चाहे आप Ctet पास हों या टेट पास हों या किसी और अदर का जो है पात्रता परीक्षा पास हों। आपको यहाँ राजस्थान पात्रता परीक्षा जो 2021 दिए हैं वही लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि राजस्थान में ये नियम है कि जो राजस्थान पात्रता परीक्षा पास होता है वही इसमें अप्लाई कर पाएगा, क्योंकि वहाँ पे भर्ती का जो जरिया है यही है, रीट ही है। वहाँ पे कोई सुपर टेट जैसा एग्जाम नहीं है, यानी कि एक ही एग्जाम में वैकेंसी होती है। तो इसमें आप लोग बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर सकते। हाँ, आप लोग के लिए एक अच्छी खबर है, राजस्थान सरकार ने आने वाले समय में देखिए आने वाले समय में नई रीट का नई रीट भर्ती का ऐलान भी कर दिया है, जो कि नवंबर में होगा। नवंबर 2022 में ये एग्जाम होगा और मान के चलिए जल्द से जल्द इसका भी विज्ञापन जारी होगा, आवेदन शुरू होगा। मान के चलिए आपका जनवरी में ही इसका विज्ञापन भी जारी होगा और एग्जाम सेंटर इत्यादि की भी प्रक्रियाएं चालू हो गई हैं, बनाने के लिए खोजी जा रही हैं, सब व्यवस्थाएं की जा रही हैं। तो बीस हज़ार के बीस हज़ार लोगों के लिए फिर से विज्ञापन आ रहा है, तो उसमें सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसमें आप लोग सात तो आठ सौ रुपये आपका फॉर्म फीस पड़ेगा, सभी लोग अप्लाई कीजिएगा, रीट का एग्जाम दीजिएगा दीजिएगा, उसके बाद बीस हज़ार सीटों पे आपकी भर्ती होगी। इस बत्तीस हज़ार में जो Ctet पास हैं, टेट पास हैं या अन्य अदर स्टेट के जो एग्जाम होते हैं पात्रता परीक्षा उसमें पास हो, वो लोग बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका केवल पैसा जाया जाएगा और कोई मतलब उसका नहीं निकलेगा, क्योंकि ये जो रीट 2021 लोग पास किए हैं उन्हीं लोग के लिए केवल यह है, क्योंकि इस पे वैकेंसी कंप्लीट की जाएगी। इसी विज्ञापन के माध्यम से जो इसमें आवेदन करेंगे उनकी काउंसलिंग होगी और उनको कॉलेज जो है विद्यालय अलॉट किए जाएंगे विभिन्न जिलों में। और जो सीटेट उटेट पास हैं उन लोग का इसमें कोई चांस नहीं है। आप लोग के लिए सिर्फ चांस क्या है, नवंबर 2022 में 20,000 पदों पर रीट में फिर से विज्ञापन जारी होगा जल्द ही। अशोक गहलोत ने अनाउंस किया है, इस चीज़ को घोषणा किया है।
और उस पर तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। तो आप लोग तैयारी करते रहिए। रीट 2022 नवंबर में होगा, इसके लिए प्रक्रियाएं शुरू कर दी गई हैं। तो इस पर आप लोग बेहद तैयारी कीजिए, इस एग्जाम को दीजिए, फिर आप रीट में इन्वॉल्व हो सकते हैं बीस हज़ार पदों के लिए। बत्तीस हज़ार में आपके लिए कोई स्थान नहीं। तो ये आज के लिए आप लोग के लिए ज़रूरी सूचना थी। काफ़ी लोग इसमें भ्रमित थे, बहुत फ़ोन आ रहे थे, बहुत लोगों ने मैसेज किया कि सर क्या इसमें हम लोग आवेदन कर सकते हैं, तो इसको बताना जरूरी था। अगर आप किसी कोई बहकावा दे रहा है तो आप बिल्कुल बहकावा में ना जाइए, नहीं तो आपका केवल पैसा बर्बाद होगा और कुछ नहीं होगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। इसी तरह से आगे भी आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, आपको और महत्वपूर्ण सूचनाएं दी जाएंगी और जो भी परीक्षा इत्यादि से संबंधित सामग्री होगी, सूचनाएं होंगी, आपको प्रदान की जाएंगी। धन्यवाद।